Hello kids, I am Josna Godd, I am your science teacher. आज हम अपना first chapter स्टार्ट करेंगे, Plants Around Us. Plants Around Us, पौदे जो हमारे आसपास होते हैं. सबसे पहले स्टार्ट करेंगे, Parts of a plant, यानि की, जो plants हैं उसके parts. A plant has many parts. मतलब, plants के अंदर बहुत सारे parts, यानि की भाग होते हैं, वो कौन-कौन से भाग होते हैं, ये देखिए, पिक्चर आपको दिखाई दे रही हैं न, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जो parts होते हैं. सबसे पहले है, root, ये आपको दिखाई देरी न, ये क्या कहलाती है, roots, then stem, इसको हम इंदी में तना बोलते हैं, फिर उसके बाद आता है, seeds, ये देखिए, ये आपको टामेटो के अंदर को छोटे-छोटे से बीज नजर आ रहे हैं, वो क्या कहलाते है, seeds, फिर उसके बाद बनता है, fruits, ये देखिए, दिख रहे है न, आपको टामेटो, ये क्या है, fruits, और उसके अंदर आपको एक green-green कुछ दिखाई दे रहे हुआ, ये क्या कहलाती है, leaf, ये देखिए, लिखा हुआ न, leaf, और then, flower, ये तो हो गया, parts of plant, plants grow from seeds, plants बनता कैसे है, plants बनता है, seeds से, most plants grow from seeds, most plants, यानि कि, अधिकतर plants grow किसे करते है, seeds से, a seed has a baby plant inside it, मतलब, seed जो है, baby plant जो होता है न, उसके अंदर होती है, ये देखिए, ये है seed, दिखरेए न आपको, when the seed gets air, मतलब, जब seed को air मिलती है, हवा मिलती है, water, पानी मिलता है, and water, और गर्माट मिलती है, the baby plant comes out, तो एक छोटा पौधा बनता है, ये देखिए, दिख रहा है न, आपको, एक छोटा सा पौधा बन गया न, the baby plant slowly grow into a big plant, मतलब, एक छोटा पौधा धीरे से वो ग्रो करता है, धीरे धीरे, और एक baby plant बन जाता है, और उसके बाद में फिर वो big plant बन जाता है, ये देखिए, कैसे बना, पहले हमने एक बीज लिया, बीज को हमने मिट्टे के अंदर डाला, फिर उसने ग्रो किया धीरे धीरे, तो एक छोटा सा बन गया न, प्लांट, उसके बाद में फिर थोड़ा और ग्रो करता है, तो वो क्या कहलाता है, baby plant और उसके बाद में धीरे धीरे, वो बड़ा हो के क्या कहलाता है, big plant, kids, kids, sorry, आज हम बस इतना ही करेंगे, बाकी का next video में, okay, bye bye.